स्रियल अनुपुमा की कहानी में एक बार फिर से एक्स्रा मैरिटल अफेर का ट्विस्ट देखने को मिल रहा है वनराज के बाद अब तोशु भी एक्स्रा मैरिटल अफेर करने में जुटा हुआ है तोशु भी वनराज के पद्चीनों पर चल रहा है लोग पूछ रहे हैं कि तोशू शादी होने के बाद भी एक्षा मैरिटल अफेर कैसे कर सकता है ऐसे में तोशू यानि आशिस मलहोत्रा बुरी तर ट्रोल हो गए है इसी बीच आशिस मलहोत्रा ने इस मुद्धे को लेकर चूपी तोड़ दी है आशिस मलहोत्रा ने बताया है कि सोशल मीडिया पर ट्रोल होकर उनको कैसा लग रहा है फैंस के एक सवाल का जबाब देते हुए आशिस मलहोत्रा ने बताया है कि सीरियल अनुपुमा के दर्शक होने के नाते लोग कुछ भी बोल सकते है अनुपुमा के दर्शक मुझे गाली भी दे रहे हैं एक परफॉर्मर होने के नाते मेरा फर्ज है कि मैं सही मैसेज लोगों तक पहुंचाऊं अगर इस काम के लिए मुझे गाली पढ़ रही है तो इसमें कोई बुराई नहीं है इस सेशन के दोरान एक उजर ने कहा कि ओ आशिस मलहोत्रा से बेहतर आक्टिंग कर सकता है एक बात सुन कर आशिस मलहोत्रा ने कहा कि उनको अपने इस फैन पर पूरा यकिन है आशिस मलहुतरा ने इस बार बड़ी ही समझदारी से सिरियल अनुपुमा के फैंस के सवालों का जबाब दिया है आशिस मलहुतरा के इस अंदाज ने लोगों का दिल जिद लिया है हाले में आशिसमल हुतरा ने खुलासा किया था कि रुपाली गांगुली के शो की वज़ा से उनकी हालत खराब हो गई है फिलाल इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट्स करके जरूर बताएं और भी ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें